Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोगों की यहाँ पर PCS Special Daily GK की सीरीज चल रही है। आज आपकी तारीख है 22 जुलाई। आज के वीडियो में हम लोग मध्यकालीन भारत के इतिहास से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है, अरबों की सिंध विजय की जानकारी का मूल स्रोत है तारीख उल हिंद, चचनामा, फुतुहात ए फिरोज शाही या तारीख ए मसूदी। अरबों की सिंध विजय की जानकारी का मूल स्रोत चचनामा है और यह अरबी भाषा में लिखी गई है, यानी कि इसकी भाषा क्या है? अरबी है। अरबी भाषा में ये लिखी गई है। मोहम्मद अली बिन अबू बकर कुफी ने नसीरुद्दीन कुबाचा के समय में इसका फारसी में अनुवाद किया था। वहीं जो आपकी तारीख उल हिंद है, तो तारीख उल हिंद का रचनाकार अल बरूनी है। नाम लिख दे रहा हूं मैं यहां पर, इसका रचनाकार अल बरूनी है। अगली पुस्तक है फुतुहात ए फिरोज शाही। तो यहां पर इसकी जो रचना है, इसकी रचना स्वयं फिरोज शाह तुगलक ने की है। इसकी रचना फिरोज शाह तुगलक द्वारा की गई है। अगली आपकी जो पुस्तक है इसका नाम है तारीख मसूदी। तो तारीख मसूदी के रचनाकार अबुल फजल हैं। यानी इसका रचनाकार का नाम तो काफी लंबा है, लेकिन आप इतना जान लीजिए ये अबुल फजल हैं। नाम है पूरा अबुल फजल मोहम्मद बिन हुसैन अल बैहाकी इनका नाम है। तो यहां पर आपका सही आंसर है पहले का बी वाला, चचनामा। दूसरा प्रश्न है आपका, सल्तनतकालीन प्रमुख ऐतिहासिक पुस्तक एवं उनके रचनाकारों को सुमिलित कीजिए। सूची एक में रचना है और सूची दो में उनके रचनाकार हैं। फतवा-ए जहांदारी, देखिए फतवा-ए जहांदारी के रचनाकार जो हैं ये हैं जियाउद्दीन बर्नी। अगली पुस्तक है आपकी खजायन उल फुतूह, तो इसकी रचना जो है अमीर खुसरो ने की है। अगली है किताब उल यामिनी, तो किताब उल यामिनी की रचना जो है उतवी ने की है। तबकाते नासरी, इसकी रचना जो है मिन्हाज उस सिराज ने की है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा ए का तीसरा, बी का चौथा, सी का पहला और डी का दूसरा। तो यहां पर आपका सही आंसर है सेकंड का बी वाला।
तीसरा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किसे मध्यकालीन यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है? Al Biruni, Ibn Battuta, Marco Polo, Abdul Razzaq. देखिए, मार्को पोलो जो है तो मार्को पोलो को मध्यकालीन यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है और यह तेरहवीं शताब्दी में भारत आया था। इसने दक्षिण भारत के सामाजिक जीवन का सजीव वर्णन किया है। यह वेनिस यानी इटली का निवासी था, जो पांड्य राजा के दरबार में आया था। यानी ये कहाँ का निवासी था? ये वेनिस इटली का निवासी था। और किसके दरबार में आया था ये? भारत में पांड्य राजा के दरबार में आया था। वहीं बात करें अलबरूनी की, तो अलबरूनी जो है एक जगह है ख्वारिज्म, तो ये ख्वारिज्म से चलकर भारत आया था। यानी एक जगह का नाम है ख्वारिज्म, तो ख्वारिज्म से ये भारत आया है। इब्न बतूता जो है, इसके बारे में पूछा जाता है, ये मोरक्को से आया था। अफ्रीकी देश है एक, पश्चिमी अफ्रीकी देश है मोरक्को, तो ये वहां से भारत आया था। अब्दुल रज्जाक जो है ये फारस से भारत आया है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा सी वाला, तीसरे का सी, यानी मार्को पोलो। चौथा प्रश्न है आपका, दक्षिण भारत का प्रसिद्ध तकोल्लम का युद्ध किनके मध्य हुआ था? चोल तथा राष्ट्रकूटों के मध्य, चोल तथा होयसल के मध्य, चोल तथा चेरों के मध्य, चोल तथा पांड्यों के मध्य। देखिए, नौ सौ उनचास ईस्वी में राष्ट्रकूट शासक कृष्ण तृतीय और चोल शासक पारंतक वन, पारंतक प्रथम, तो इनके मध्य में तकोल्लम का युद्ध हुआ है, जिसमें चोल शासक पारंतक प्रथम की हार हुई है। राष्ट्रकूटों को यह विजय अपने सेनापति मल्लेर और गंगराज भूत की सहायता से मिली एवं इस युद्ध में चोल युवराज राजादित्य मारा गया। तो यहां पर जो कृष्ण तृतीय है, ये चोल राज को जीतता हुआ रामेश्वरम तक पहुंच, जा पहुंचा और वहां पर उसने एक विजय स्तंभ भी स्थापित करवाया। तो यहां पर आपका सही आंसर है चौथे का ए वाला। पांचवा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किन शासकों द्वारा अनुवाद विभाग की स्थापना की गई थी? किस नहीं है यहां पे, किन शासकों आएगा? इल्तुतमिश, फिरोज तुगलक, सिकंदर लोदी, अकबर। तो आपको यहां पर नीचे दिए गए विकल्प से सही उत्तर को चुनना है। देखिए, अनुवाद विभाग की स्थापना फिरोज तुगलक, सिकंदर लोदी और अकबर द्वारा की गई थी। इसका उद्देश्य था कि हिंदू मुस्लिम दोनों संप्रदाय के लोग एक दूसरे के विचारों को बेहतर ढंग से समझ पाएं। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा पांचवें का सी वाला, केवल दो, तीन और चार।
छठवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किस प्रथम सल्तनतकालीन शासक द्वारा वैश्यावत रोकने का प्रयास किया गया? इल्तुतमिश द्वारा, सिकंदर लोदी द्वारा, अलाउद्दीन खिलजी द्वारा, गियासुद्दीन तुगलक द्वारा। देखिए, अलाउद्दीन खिलजी प्रथम सल्तनतकालीन शासक था जिसके द्वारा वैश्यावत रोकने का प्रयास किया गया और इसने आदेश दिया कि समस्त वैश्याएं एक निर्धारित अवधि में विवाह कर लें। तो यहां पर आपका सही आंसर है छठवें का सी वाला, क्योंकि यहां पर पूछा गया सल्तनतकालीन शासक। अगर मान लीजिए यहां पर मुगल कालीन शासक पूछा जाता तो किसका नाम आता? तो मुगल काल में औरंगजेब ने भी वैश्यावृत्ति का निषेध किया था और अकबर ने अपने शासनकाल में वैश्याओं को हटाकर शैतानपुरी में बसाया था। तो अगर यहां पर पूछा जाएगा कि मुगल कालीन किस मुगल कालीन शासक द्वारा वैश्यावृत्ति को रोकने का प्रयास किया गया, तो यहां पर आपका आंसर होगा औरंगजेब। औरंगजेब ने रोकने का प्रयास किया था और उसने इसको निषेध भी कर दिया था। सातवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किस शासक ने देवगिरी का नाम कुतुबाबाद या खुतबाबाद रखा? अलाउद्दीन खिलजी, मुबारक खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, गियासुद्दीन तुगलक। मुबारक खिलजी ने देवगिरी का नाम कुतुबाबाद या खुतबाबाद रखा और इसी ने देवगिरी को सल्तनत का अट्टू हिस्सा बनाया और देवगिरी को अपने अधीन प्रभावी ढंग से कर लिया। मुबारक खिलजी ने यहां पर टकसाल स्थापित की थी। इसके बाद में मोहम्मद बिन तुगलक ने कुतुबाबाद का नाम दौलताबाद रखा, यानी मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम में इसका नाम फिर से बदला गया और तब इसका नाम दौलताबाद रखा गया। और मोहम्मद बिन तुगलक ने दौलताबाद को अपनी राजधानी भी बनाया था। वर्तमान में ये जगह जो है महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में पड़ती है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा सातवें का बी वाला। आठवां प्रश्न है आपका, मथुरा विजय कृति में अपने पति के विजय अभियानों का वर्णन करने वाली कवयित्री थी वरदम्बिका, भारती, विजयिका, गंगा देवी। देखिए, गंगा देवी ने अपनी जो कृति है मथुरा विजय, तो इस कृति में इन्होंने अपने पति वीर कंपराय के विजय अभियानों का उल्लेख किया है। और ये जो कृति है ये संस्कृत भाषा में लिखी गई कृति है और इसकी रचना जो है चौदहवीं शताब्दी में की गई थी। ये जो संस्कृत की कविता है, देखिए ये पूरी जो मथुरा विजय कृति जो है ये वास्तव में संस्कृत में है और एक संस्कृत की कविता है। ये जो है ये विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक बुक्का की पुत्रवधू थी। तो यहां पर आपका सही आंसर है आठवें का डी वाला।
नौवां प्रश्न है आपका, ए फॉरगॉटन एम्पायर नामक पुस्तक में निम्नलिखित में से किस साम्राज्य का वर्णन किया गया है? गुप्त साम्राज्य, मुगल शासनकाल, दिल्ली सल्तनत या विजयनगर साम्राज्य। ठीक है, ये जो पुस्तक है इसकी रचना रॉबर्ट सेवेल ने की है और रॉबर्ट सेवेल जो हैं ये औपनिवेशिक शासन के दौरान औपनिवेशिक भारत में मद्रास प्रांत के सिविल सेवक थे। तो इन्होंने जो ये पुस्तक लिखी है इसमें विजयनगर साम्राज्य का वर्णन किया है। तो यहां पर आपका सही आंसर है नौवें का डी वाला। दसवां प्रश्न है आपका, सूची एक तथा दो को सुमिलित कीजिए तो सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। सूची एक में मुद्रा है और सूची दो में उसका प्रसार क्षेत्र है। सिकंदरी, देखिए सिकंदरी जो मुद्रा है इसका प्रसार उत्तर भारत में था। मुजफ्फरी का प्रसार मालवा में था। महमूदी जो मुद्रा है इसका प्रसार गुजरात में था। वहीं पगोड़ा जो है इसका प्रसार विजयनगर साम्राज्य में था। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा दसवें का बी, यानी ए का दूसरा, बी का चौथा, सी का पहला और डी का तीसरा। तो आंसर है दसवें का बी वाला। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।